नमस्कार, आप देख रहे हैं First Bihar Jharkhand और आपके साथ मैं हूं देवाशीष कुमार। इस वक्त हम कृष्णा घाट पर मौजूद हैं और कृष्णा घाट पर ऐसी तस्वीर जो है आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। हालांकि बिहार के अभी कई ज़िलों में जो है वो बाढ़ की स्थिति उत्पन्न है, लेकिन इस वक्त जो हम आपको तस्वीर दिखाने जा रहे हैं उसे देखकर आप शायद ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि वही कृष्णा घाट है जहां इतने वक्त में अब तक यहां कई लोग जो हैं वो शाम को वक्त बिताने के लिए बैठा करते थे। लेकिन देखिए कि गंगा का क्या रौद्र रूप यहां पर इस वक्त देखने को मिल रहा है। जहां जो सीढ़ियां मेरे पीछे आप देख रहे हैं, जहां पर बैठने की सीढ़ियां थी वो तक डूब चुकी हैं और पानी का आप प्रवाह देख सकते हैं मेरे पीछे कि कितना ज़्यादा है। हम आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखाना चाहते हैं कि पानी जो है वो अब जो यहाँ मंदिर बने हुए हैं उसके सीढ़ियों तक पहुँच चुके हैं। तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि किस तरह से मेरे ठीक पीछे जो मंदिर का ये पूरा एरिया है उसके सीढ़ी तक, यानी कि आप सिर्फ और सिर्फ ऊपर चढ़ना ही बाकी बचा है। यहाँ के लोगों से जब हमने ऑफ कैमरा बात की तो उन्होंने कहा कि ऐसा नज़ारा जो है सिर्फ 2016 में हमने देखी थी और उसके बाद आप देखिए कि इस तरह का नज़ारा जो है यहाँ पर। से आपको पूरे तरह से दिखाना चाहूँगा, ये मंदिर है और मंदिर में भी देखिए कि किस तरह से पानी जो है वो अंदर तक आ चुका है, सीढ़ियों तक जो है वो पानी पहुँच चुका है। और ये कृष्णा घाट की तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं जो ठीक पटना विश्वविद्यालय के पीछे है। आप देखिए कि पानी का जो फ्लो है वो बहुत तेज़ है, धारा भी बहुत तेज़ है और कितनी तेज़ी रफ्तार से पानी जो है वो आगे बढ़ रहा है। ये जो आप इस वक्त पिलर नुमा चीज़ देख रहे हैं, यहाँ से सीढ़ियाँ स्टार्ट हुआ करती थी और लेकिन देखिए कि सीढ़ियों के ऊपर तक लगभग मुझे जैसा कि देख मैं पा रहा हूँ लगभग आठ से दस फीट पानी जो है वो ऊपर तक आ चुका है और ये देखिए कि ये मंदिर तक यहाँ पर डूब चुका है। तो ये पूरी तस्वीर एक बार मैं फिर से आपको दिखाना चाहूँगा कि देखिए कि कितना भयावह यहाँ दृश्य है। और ये सिर्फ कृष्णा घाट का ही हाल नहीं है, तमाम ऐसे घाट जो कि पटना से सटे हैं, तमाम घाटों की स्थिति जो है वो भयावह हो चुकी है। आप देखिए कि यहाँ पर लोग भी आ रहे हैं, हालांकि फ़ोटो भी ले रहे हैं क्योंकि ये बिल्कुल भयावह दृश्य है। और यहाँ पर आप देखिए कि इससे पहले जो मंदिर में पूजा अर्चना की जाती थी वो मंदिर की सीढ़ियाँ तक यहाँ पर जो है वो डूब चुकी हैं। तो आप इसी से अंदाज़ा लगाया जा सकते हैं कि कितना भयावह स्थिति जो है यहाँ पर पहुँचा है। ये मंदिर की सीढ़ियाँ आप देखिए कि इससे सीढ़ियों से उतर के ही लोग जो है यहाँ तक जाते थे और लगभग दो से तीन फीट नीचे तक सीढ़ियाँ थी। कचरे का जो पेटी है वो तक डूब चुका है और साथ ही साथ जो बैठने की सीढ़ियाँ थी वो तमाम चीज़ें यहाँ पर जो है वो डूब चुकी है। यहाँ पर जो मंदिर है, मंदिर कृष्णा घाट में ही मौजूद है। वहाँ के पुजारी हैं और कुछ स्थानीय लोग भी हैं, उनसे भी हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि आ, ये बताइए कि कब ये इतना पानी यहाँ पर आया?
पिछले साल कुछ इससे कम पानी था लेकिन इस बार थोड़ा लगता है कि पानी ज़्यादा बढ़ने वाला है, उम्मीद जैसा है।
अच्छा। अच्छा, तो ये कब चढ़ा है यहाँ पर पानी? दो से तीन दिन
पानी ये दो तीन दिन अंदर, दो तीन दिन पहले चढ़ा था।
दो तीन दिन पहले चढ़ा था।
हाँ जी, पानी चढ़ा था।
और रात में कि दिन में?
नहीं, रात में पानी चढ़ जाता है, ज़्यादा बढ़ता है।
रात में ज़्यादा। अच्छा, ये बताइए, आप तो लगातार यहीं पर हैं, कई सालों से हैं यहाँ पे, ऐसी तस्वीर कब आप देखे थे?
जी जी हाँ। जी हाँ जी। एक बार हम तो दो हज़ार सोलह में देखे थे कि इससे भी हाई पानी था, ऊँचा था। मंदिर में पानी दो हज़ार सोलह में घुसा था।
मंदिर में घुस गया था।
जी, हनुमान मंदिर के अंदर में पानी घुसा था।
जी जी।
ये भोले बाबा का मंदिर, मतलब भोले बाबा डूब गए थे पूरा, पूरी तरह से।
अच्छा
यहाँ जहाँ आप खड़े हैं वहाँ कम से कम ठेहुना भर पानी था।
अच्छा,
हाँ, दो हज़ार सोलह में देखे थे।
2016।
जी जी।
देखिए साफ तौर की ऐसी तस्वीर जो है इन्होंने 2016 में देखी थी। और ये जो मेरे पीछे आप मंदिर देख रहे हैं, ये मंदिर के अंदर तक पानी चला गया था और जो भगवान शिव की यहाँ पर शिवलिंग स्थापित है वो तक यहाँ पर डूब गई थी। तो साफ तौर पर आप देखिए कि कितना भयावह इस वक्त स्थिति है। आ, कुछ और लोग भी उनसे भी बातचीत करेंगे। आप कहाँ से आए हैं?
यहीं पटना से है।
पटना से आए हैं।
जी।
ऐसी तस्वीर देखे थे इससे पहले?
नहीं इससे पहले मतलब दो साल पहले देखे थे दो हज़ार अठारह के अप्रोक्स में।
2018 में।
हाँ दो हज़ार अठारह या सत्रह में से कुछ।
अच्छा, और उसके बाद ऐसा देख रहे हैं।
इस उसके बाद इस बार देख रहे हैं।
अच्छा, भयावह स्थिति है पूरी तरह से।
हाँ पूरे तो है ही है।
जी, तो देखिए लोग भी काफ़ी सहमे हैं और एक तस्वीरें जो हैं आपके सामने हैं। और हम लगातार आ, लोग भी, कई लोग भी यहाँ पर आ रहे हैं सेल्फी पॉइंट, कुछ लोग भी हैं। आप क्या यहीं रहते हैं?
नहीं।
कहाँ से आए हैं?
और राजेंद्र नगर से।
देखे थे ऐसा तस्वीर इससे पहले इतना ऊपर तक पानी कभी देखे थे इससे पहले?
नहीं। हाँ वहीं तक था।
कब? आ, पूरा भर गया है।
हाँ।
जी, आप कहाँ से हैं अंकल?
वहाँ तक पानी चढ़ा हुआ था। बिकना पहाड़ी से।
अच्छा, भिकना पारी से आए हैं। तो ये क्या देखने आए हैं?
पानी लेने आए हैं।
अच्छा, पानी लेने आए हैं। तो ये बताइए, इतना देखे थे कभी इससे पहले?
हाँ।
कहाँ तक आ गया था पानी
पानी वहाँ तक था।
2016 में?
हाँ वहाँ तक चढ़ा हुआ था पानी।
अच्छा, अभी भी स्थिति बहुत भयावह है।
हाँ अभी भी।
तो ये स्थानीय लोग हैं और लगातार यहाँ पर आते जाते रहते हैं, लेकिन जो यहाँ के स्थानीय पुजारी हैं, मंदिर के हैं, वो लोगों से अपील भी करते हैं कि आप लोग जो है वो संयम बरतें और यहाँ नहीं आए, क्योंकि पानी की स्थिति और फ्लो जो है वो काफ़ी भयावह है। मेरे ठीक एक कदम के बाद देखिए कि पानी इतनी गहराई कितनी होगी अभी?
अभी तो गंगा जी का गहराई यहाँ तो अभी अभी नीचे उतर नहीं, तो टहलने वाला था।
जी जी, हाँ हाँ बिल्कुल, ये टहलने वाला था।
इवनिंग में सब भीड़ लोग आते थे, इवनिंग में सब करते तो हाँ, कम से कम अभी नहीं तो नहीं पाँच फीट पानी होगा।
पाँच फीट पानी होगा। तो देखिए पाँच फीट पानी होगा, बहुत ज़्यादा है।
जी जी, पाँच फीट पानी।
और ये मेरे पीछे जो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इवनिंग वॉक के लिए बनाया गया था और ये जो नया प्रोजेक्ट बन रहा है, आप मेरे पीछे ठीक देख सकते हैं पुल, ये भी है। लेकिन यहाँ लोग इवनिंग वॉक कर रहे थे, कृष्णा घाट से होकर के एनआईटी तक लोग जो है वो इवनिंग वॉक करते थे।
ये
हाँ
ये गांधी मैदान जो कलेक्ट्रेट से लेके गाय घाट तक ये टहलने वाला मॉर्निंग वॉक या इवनिंग वॉक के लिए बहुत भीड़। सैटरडे संडे को गंगा आरती भी बंद हो चुकी है, उसके चलते थोड़ा भीड़ ज़्यादा हो गया।
जी जी जी,
और प्लस गंगा जी गंगा जी का जो ये रौद्र रूप है देखने के लिए सबको मन उतावला हो रहा है।
और टहलने लोग,
इतना जनसंख्या रहता है देखने के लिए बहुत। एनआईटी घाट पर भी पानी चढ़ गई है।
सही बात। तो ये देखिए साफ तौर पर लोगों के टहलने की जगह थी, लेकिन अब उसमें पूरी तरह से पानी भर गया है, भयावह स्थिति। और यही हाल जो है उस पार भी है। हालांकि आपको स्पष्ट रूप से नहीं दिख पा रहा हूँ, लेकिन आप जगह देख पा रहे होंगे छोटे छोटे जो पेड़ हैं उस तरफ वो दियरा का क्षेत्र पड़ता है और वो भी पूरी तरह से डूब चुका है, टापू बन चुका है। लगातार तस्वीरें हम आपके सामने रखते जाएंगे। और ये देखिए फिर से एक बार मैं तस्वीरों के माध्यम से दिखाना चाहता हूं कि इस वक्त मैं कृष्णा घाट पर मौजूद हूं और तस्वीरें काफ़ी भयावह है, तेज़ रफ्तार है पानी की और लगभग मेरे ठीक एक कदम के बाद ये पानी जो है पाँच से सात फीट नीचे है। तो तमाम तस्वीरों के लिए आप बने रहिए First Bihar Jharkhand के साथ। नमस्कार।